तो इस वक्त एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। सीबीआई ने जो है लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिए हैं एबीजी शिपयार्ड्स के जो डायरेक्टर्स हैं उनके अगेंस्ट, राइट। लुकआउट सर्कुलर्स क्या होते हैं गाइज आप लोग जानते होंगे। लुकआउट सर्कुलर्स का मतलब है कि फ्रॉड केसेस के अंदर, ठीक है, जो भी फ्रॉड केसेस हैं, क्रिमिनल केसेस हैं, उनके अंदर जो भी एलीज्ड हैं, ठीक है, उन लोगों को कंट्री छोड़ने से बचाने के लिए जो एक सर्कुलर जारी किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, वो होता है लुकआउट सर्कुलर्स। बिल्कुल, तो लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिए गए हैं एबीजी शिपयार्ड डायरेक्टर्स, यानी कि एबीजी शिपयार्ड कंपनी जो है जिसने कि फ्रॉड किया हुआ है बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का, उनके जो डायरेक्टर्स हैं उनको, ताकि वो देश छोड़कर ना भागे, इसलिए एंट्री और एग्जिट पर जो भी इंटरनेशनल बाउंड्रीज हैं, वेदर it be airports और शिप पोर्ट्स, तो वहाँ पर जो है सिक्योरिटी जो है टाइट कर दी जाएगी, ठीक है। तो बिल्कुल ये लुकआउट ऑफ सर्कुलर जो है बिल्कुल जारी कर दिए गए हैं। सो गाइज नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का विदेह एकेडमी में। तो आज आप लोग समझ ही गए होंगे किस बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो अभी रिसेंट की ये न्यूज़ थी जो मैंने आप लोगों को बताई कि लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिए गए हैं एबीजी शिपयार्ड के जो डायरेक्टर्स हैं उनके अगेंस्ट, ठीक है। चलिए, तो क्या है पूरा केस आप लोग जानते हैं, बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में, पूरी चीज़ आप लोगों को जो है बताई जाएगी, ठीक है। तो बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का जो है स्कैम हुआ है बैंक्स के साथ। कहीं पर आपको बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए देखा मिलेगा, ठीक है, कहीं पर अप्रॉक्स में तेईस हज़ार करोड़ रुपए लिखा हुआ मिलेगा, कहीं पर बाईस हज़ार करोड़ भी मिलेगा, लेकिन है तो बाईस हज़ार करोड़ से ऊपर ही, ठीक है। यानी कि बिल्कुल अब तक का इंडियन बैंकिंग के अंदर जो सबसे बड़ा फ्रॉड हुआ है बैंक्स के साथ वो यही है, ठीक है। तो ये क्या है, एक आपका कंसोर्टियम लोन है, ठीक है। कंसोर्टियम लोन क्या होता है वो भी आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं बता देता हूँ किन किन बैंक्स का कितना कितना पैसा है, ठीक है। टोटल 28 बैंक है यहाँ पर, जिसमें से आईसीआईसीआई बैंक की सबसे ज़्यादा लेंडिंग है 7089 करोड़। ये फिगर आप लोग जो देख रहे हैं ये हज़ार या लाखों में नहीं, ये फिगर करोड़ में है, ठीक है। तो सात हज़ार नवासी करोड़ रुपए का जो आ, लोन है वो आईसीआईसीआई बैंक का जो है एनपीए हुआ है, यानी कि फ्रॉड किया गया है। और आईडीबीआई बैंक का जो है तीन हज़ार छः सौ चौंतीस करोड़, एसबीआई का दो हज़ार नौ सौ पच्चीस करोड़, बैंक ऑफ बड़ौदा का जो लोन लिया गया था वो था एक हज़ार छः सौ चौदह करोड़ रुपये, और इंडियन ओवरसीज़ बैंक एक हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़, पीएनबी का एक हज़ार दो सौ चौवालीस करोड़, ठीक है। इस तरीके से और भी बीस बाईस बैंक और हैं, टोटल अट्ठाईस बैंक्स हैं, ठीक है। उनकी अभी लिस्ट नहीं है, लेकिन ये जो मोटे मोटे जो अमाउंट हैं वो यहाँ पर जो है डिस्प्ले में आप लोगों को दिख रहे हैं। इसी ने बनाया है बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का फ्रॉड, ठीक है। यानी कि ये कंसोर्टियम लोन था, ठीक है, ट्वेंटी एट बैंक्स का कंसोर्टियम लोन था। कंसोर्टियम लोन क्या होता है कि एक बैंक, क्योंकि देखिए जो बड़े लोन्स होते हैं वो एक ही बैंक फाइनेंस नहीं कर सकता, ठीक है। तो कोई एक बैंक क्या करेगा, वो बाकी सारे बैंक्स को साथ लाएगा और इकट्ठा जो है लोन किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बैंक्स का जो लॉस हुआ है बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का हुआ है, ठीक है। सीबीआई ने जो है ये कंफर्म किया है, एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड जो है उसने जो है कथित तौर पर एक बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का लॉस किया है consortium of twenty eight banks को, ठीक है। बैंक्स की लिस्ट मैंने आप लोगों को दिखाई, जिसमें बाकी बीस इक्कीस बैंक्स हैं वो जो है उसमें नहीं है, लेकिन जो बड़े बड़े बैंक्स का फ्रॉड है वो आप लोग देख सकते हैं। It is the biggest ever case of bank fraud registered by the agency, ठीक है। सीबीआई ने जो सबसे बड़ा जो बैंक फ्रॉड है वो रजिस्टर किया है इस केस को, ठीक है। चलिए, एबीजी शिपयार्ड कंपनी क्या है, गुजरात बेस्ड एक प्राइवेट शिपयार्ड रिलेटेड कंपनी है, ठीक है, जो कि क्या बनाती है, वेसल्स वगैरह बनाती है और ठीक है, शिप्स एंड वेसल्स बनाती है। और इसके अंदर जो एफआईआर किया गया है, सबसे पहले जो एक्यूज्ड हैं, एक्यूज्ड कौन कौन हैं, ऋषि कमलेश अग्रवाल जो कि सीएमडी है कंपनी के, ठीक है, संथनम मुत्तास्वामी, अश्विनी कुमार, सुशील कुमार अग्रवाल और Ravi Vimal Nevatia and ABG international private limited, एक इनकी सब्सिडरी कंपनी है, इसको भी जो है एक्यूज्ड घोषित किया गया है यहाँ पर। The case has been registered on a complaint from the SBI, ठीक है, किसकी कंप्लेंट पर रजिस्टर किया गया, एसबीआई की कंप्लेंट पर, क्योंकि देखिए आईसीआईसीआई बैंक का सबसे ज़्यादा उसमें पैसा है, तो बैंक्स क्या हुआ, एसबीआई को बोला कि हाँ आप जो है काफ़ी बड़े लेंडर हैं तो आप जाइए, तो उसने क्या किया, जो है कंप्लेंट रजिस्टर किया और किस चीज़ के लिए, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, चीटिंग, ठीक है, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और एब्यूज़ ऑफ ऑफिशियल पोजीशन, यानी कि अपनी जो ऑफिशियल पोजीशन है उसका गलत इस्तेमाल करना। तो इन सभी लोगों के ऊपर जो है यहाँ पर एफआईआर दर्ज की गई है, ठीक है। फ्रॉड कब ध्यान में आया, जब एक फोरेंसिक ऑडिट हुआ लोन अकाउंट्स का, ठीक है, अप्रैल 2017 से लेकर जुलाई दो हज़ार सत, सॉरी अप्रैल 2012, यानी कि अप्रैल 2012 से जुलाई 2017 का जब ऑडिट हुआ, एक फोरेंसिक ऑडिट, उसके दौरान जो लोन अकाउंट के अंदर जो ट्रांजैक्शंस देखी गई, तो तब जो है लगा कि हाँ ये कहीं ना कहीं फेक ट्रांजैक्शंस हैं, इसलिए कंप्लेंट जब लॉन्च की गई बैंक के द्वारा, तो इस अकाउंट को एक फ्रॉड अकाउंट डिक्लेयर कर दिया गया जून 2019 में, ठीक है, जून 2019 के अंदर जो है इसको फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया गया और ये एनपीए हो गया था ये खाता जुलाई 2016 में। कब हो गया था, जुलाई 2016 के अंदर एनपीए हो गया था और फ्रॉड कब डिक्लेयर हुआ, जून 2019 में, क्लियर। अब जो एफआईआर है, एफआईआर के अंदर क्या निकल कर आया, एफआईआर के अंदर ये निकल कर आया कि जो फॉरेंसिक ऑडिट हुई थी उसमें पता चला कि फंड्स का जो है डाइवर्जन हुआ है, ठीक है, मिस यूज हुआ है और जो है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट यहाँ पर बिल्कुल देखने को मिला, यानी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर ही आएगा जब आप फेक ट्रांजैक्शंस अपने अकाउंट में करते हैं, वो भी छोटी मोटी ट्रांजैक्शंस नहीं, हंड्रेड्स ऑफ करोड़ रुपीज़ की जो है ट्रांजैक्शंस इस खाते में होती थी, ठीक है। और जो फंड्स था वो कथित तौर पर जो है गलत पर्पसेस के लिए यूज़ किया जाता था, जिस पर्पज़ के लिए आपने फंड लिया भी नहीं है उस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता था, ठीक है। और इन्वेस्टमेंट किसके थ्रू करते थे ये, सिंगापुर बेस्ड इनकी एक सब्सिडरी कंपनी थी, ठीक है, तो उसके थ्रू करते थे। और पे आउट जो थे इन खातों में देखने को मिलते थे हंड्रेड ऑफ करोड़ रुपीज़ के, ठीक है, to related parties. Properties were also bought, यानी कि जो है एबीजी शिपयार्ड के जो फंड्स थे उससे जो है प्रॉपर्टीज़ भी खरीदी गई थी।
क्लियर। और ऑडिटर ने एक सबसे बड़ी चीज़ जो बताई यहाँ पर कि यहाँ पर सर्कुलर ट्रांजैक्शंस देखने को मिले। सर्कुलर ट्रांजैक्शंस मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। ये फेक ट्रांजैक्शंस होती हैं, fake transaction within the same subsidiaries, ठीक है, यानी एक ही कंपनी के जो सिस्टर कंपनीज हैं उनके बीच में जो आपस में जो फेक ट्रांजैक्शंस होती हैं उन्हीं को क्या कहते हैं, सर्कुलर ट्रांजैक्शंस कहते हैं। और यहाँ पर क्लियरली पता चल रहा है कि प्रॉपर्टीज़ वगैरह खरीदने के लिए भी फंड का जो है यूज़ किया गया है। एबीजी शिपयार्ड जो है एक फ्लैगशिप कंपनी है एबीजी ग्रुप की, ठीक है। ये क्या काम करती है, शिप बिल्डिंग और रिपेयरिंग का काम करती है। इसके प्रमोटर हैं ऋषि अग्रवाल, ठीक है। और एक जो है मेजर प्लेयर है in Indian ship building industry, ठीक है, यानी कि काफ़ी जाने माने दिग्गज हैं भारतीय शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है। इस इनके जो शिपयार्ड्स हैं कहाँ कहाँ पर लोकेटेड हैं, दहेज और सूरत, ठीक है, मैं गुजरात के अंदर जो है लोकेटेड हैं। इनके जो शिपयार्ड्स हैं जहाँ पर कि शिप्स बनाए जाते हैं, रिपेयर किए जाते हैं, उस जगह को शिपयार्ड बोला जाता है, क्लियर। तो कंपनी की जो कैपेसिटी है वो 18,000 डेड वेट टोनेज के जो वेसल्स हैं वो बनाने की है, और 1.20 लाख डेड वेट टोनेज दहेज यूनिट में, और 18,000 डेड वेट टोनेज जो है सूरत शिपयार्ड में, ठीक है, यानी कि दोनों जगह की जगह काफ़ी अच्छी खासी कैपेसिटी है, ठीक है। और कंपनी ने जो है 165 जो है वेसल्स जो है बना दिए हैं अभी तक, ठीक है, 46 फॉर एक्सपोर्ट मार्केट, जिसमें 46 एक्सपोर्ट मार्केट के लिए बनाए हैं पिछले 16 साल में, ठीक। तो आप समझ सकते हैं कि शिप्स बनाना, ठीक है, vessel in the sense ships, वो भी डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, कमर्शियल यूज़ के लिए, ठीक है, इंडियन नेवी के लिए भी बनाते थे। और इन शिप्स को जो है वर्ल्ड क्लास अप्रूवल मिला था, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन मिले थे डिफरेंट डिफरेंट इंटरनेशनल सोसाइटीज से। तो आप समझ सकते हैं कि कितने बड़े दिग्गज जो है ये थे अपने काम के अंदर। लेकिन क्या हुआ, क्राइसिस आया, ठीक है, एक क्राइसिस आया तो तब जाकर जो है डिमांड में जो है कमी आई, राइट, जो डिमांड में जो है कमी आ गई, ठीक है, तो कैंसिल हो गए इनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे। कॉन्ट्रैक्ट्स क्या हुए, धीरे धीरे कैंसिल हो गए, जिसकी वजह से क्या हुआ, जाहिर सी बात है जब कैंसिल हो जाएंगे आपके कॉन्ट्रैक्ट्स तो आपके पास जो भी आपका स्टॉक है वो पड़ा का पड़ा रह जाएगा ऐसी, ठीक है, जमा होता रहेगा, और जमा होता रहेगा तो आप उसको बेचेंगे नहीं तो आपकी वर्किंग कैपिटल में जो है कमी आएगी ऑब्वियसली, ठीक है। इस तरीके से क्या हुआ कि जो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम आने लग गई कंपनी को, क्योंकि डिमांड कम हुई तो इंडियन नेवी ने भी मना कर दिया कि भाई अब हमें नहीं चाहिए, क्योंकि डिफेंस के लिए भी बनाते थे, ठीक है। तो 2015 में जब एक डाउन टर्न आया तो इंडियन नेवी ने भी रिफ्यूज़ कर दिया कि भाई अब हमको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो है डिमांड ही नहीं है तो हम क्यों जो है वेसल्स को परचेज़ करें, डिफेंस वेसल्स को परचेज़ करें, तो शिप्स को परचेज़ करें। तो इस वजह से जो है कंपनी को फिर डिफ़िकल्ट हो गया अपने जो माइलस्टोन्स हैं उनको अचीव करने में, और इस तरीके से वो जो है इंटरेस्ट क्या वो इंस्टॉलमेंट्स भी जो है टाइम पर जो है पे करने के लिए अनेबल हो गए, ठीक है, क्योंकि काम रुक गया तो ऑब्वियसली सीधी सी बात है। लेकिन जो सबसे फ्रॉड का जो रीज़न सबसे बड़ा वो ये है कि बिसाइड these activities, कहने का मतलब ये है कि चलो ठीक है डाउन टर्न आया, डाउनफॉल आया, लेकिन फिर भी इलीगल एक्टिविटीज़ में, यानी कि जिस पर्पज़ के लिए आपको लोन नहीं दिया गया है उसके अलावा प्रॉपर्टीज़ खरीदने में और अदर चीज़ों में जो है इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ी चीज़ है, तो इसलिए फ्रॉड जो है ये घोषित किया गया। The company was referred to the NCLT, ठीक है, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल को जो है uh, ये केस जो है रेफर किया गया बाई आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक ने, ठीक है, for corporate insolvency resolution process, यानी कि कॉर्पोरेट्स में जो अगर इंसॉल्वेंसी होती है तो उसके लिए एक जो है कमेटी बिठाई जाती है, ठीक है। तो एक इसमें इसके अंदर क्या होता है, रिजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट किया जाता है। तो प्रोफेशनल ने क्या किया, सबसे पहले केस फाइल किया, ठीक है, file an application before the NCLT, NCLT के सामने एक एप्लीकेशन रखी कि ये जो है अंडर वैल्यू ट्रांजेक्शन्स हैं, फ्रॉड ट्रांजेक्शन्स हैं। तो फिर जो है एनसीएलटी ने, ट्रिब्यूनल ने इसको 2019 में जो है डिक्लेयर कर दिया कि ये एक फ्रॉड है, ठीक है, कथित तौर पर एक फ्रॉड जो है घोषित कर दिया गया। तो इस तरीके से जो है कंपनी का जो ये फ्रॉड जो है सामने आया और आज सभी के सामने है। और आज की डेट में जो है लुकआउट सर्कुलर जो है जारी कर दिए गए हैं सीबीआई के द्वारा, ताकि इसके जो डायरेक्टर्स हैं वो देश छोड़कर ना जा सकें और जो इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ हैं उन पर जो है एंट्री और एग्जिट में जो है चेक्स, यानी जो सिक्योरिटी चेक्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं। तो, तो कुछ इस तरीके से रहा। और बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़, यानी कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेट तेईस हज़ार करोड़ रुपए का जो लॉस किया है बैंक्स को, तो कहीं ना कहीं बहुत ही एक एक निंदनीय बात है बैंकिंग इंडस्ट्री के लिए स्पेशली, क्योंकि बैंक्स को लॉस हो गया है तो बहुत ही गलत है कहीं ना कहीं। सो गाइस, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, और कोई डाउट हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। So all the best guys, bye bye, take care.